कानून की जानकारी इसी चैनल के माध्यम से याने ओनलाइन लीगल एडवाइस के माध्यम से हम आप तक पहुचाते रहते हैं इसके पहले दो पर्टिकलर वीडियो जो मैंने आपको बनाये थे MTP Act 1971 MTP इट मींज जो Medical Termination of Pregnancy का कानून है ये 1971 का कानून है इसके बारे में हम लोगों ने जिक्र किया था इस पर्टिकलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि क्या important provisions हैं और किस किस conditions पर जो बच्चा है उसे terminate किया जा सकेगा या pregnancy terminate की जा सकेगी इन दो topic इन दो मुद्धों पर हम लोग बात करेंगे बने रही अंत तक पूरी जानकारी देने का मेरा आपको प्रयास रहेगा मैं हूँ अशुक पाइंडे शुरुआत करते हैं Medical Termination of Pregnancy Act से संबंधित important महत्वपून कानूनी प्रावधानों के बारे में सबसे पहले अगर हम लोग बात करें जो Section 2D वो क्या बोलती है जो Medical Termination of Pregnancy Act का Section 2D है वो ये कहता है कि जो Pregnancy है वो Terminate की जा सकेगी वो खदम की जा सकेगी गर पात कराया जा सकेगा किसके द्वारा Medical Practitioner जो की Registered हो उसके द्वारा मतलब Registered Medical Practitioner के अलावा कोई और Terminate नहीं कर सकता Section 2 में properly define किया हुआ और इसके अलावा Registered Medical Practitioner कौन होगा Registered Medical Practitioner की जो proper definition है वो 1956 का जो दूसरा कानून है उसकी धारा 2 Section 2 में बताया गया है और ये कानून है Indian Medical Council Act 1956 तो Medical Practitioner वो होता है जो State Government है State Government के पास में एक Registered होता है मैं आसान शब्दों में आपको बतानी के कोशिश कर रहा हूँ पूरे देश में अलग-अलग राज्जियों है अलग-अलग राज्जियों में एक particular Registered होता है किसके हिसाब से जो Indian Medical Council Act 1956 का का कानून है जितने भी बनके निकलते हैं डॉक्टर्स तो डॉक्टर्स एक particular उनका जो Registered is State Government का बहाँ पर उन सबकी Entry होती है आप यह समझ लीजे इसे Medical Register भी कहा जाता है तो जिसने भी Medical जैसे MBBS की डिग्री लखी हुई है या उसमें जो Masters होती है उसकी डिग्री ली हुई है और especially जैसे जो बच्चों के Pregnancy को Terminate करेंगे Gynecology बोलते हैं उसे Obstatics बोलते हैं तो इन से संबंदे जो डिग्री अगर उन्होंने रखी हुई है अपने पास में उन्होंने इसकी पढ़ाई की हुई है और ये State Government की जो मैंने आपको Medical Register बताया था बहाँ पर अगर Registered है तो उन्ही को ये Power है उन्ही को ये Legal Rights है कि वो Medical Pregnancy को Terminate कर सकें तो ये हो गया जो मैंने आपको बताया है Registered Medical Practitioner Section 2D के हिसाफ से MTP Act 1971 अब किन Conditions पर Pregnancy को Terminate किया जा सकेगा मतलब Termination of Pregnancy की भी बहुत सारे Reason है बेवज़ा बच्चे को Terminate नहीं कर सकते गर्पात नहीं कर सकते सबसे महत्वपून ये है कि Medical Practitioner जो भी रहेगा वो किसी भी IPC या किसी भी Prohibited Law के हिसाब से Punished ना हुआ हो उसे कोई सजा ना मिली हो इसका बहुत महत्वपून तरीके से ध्यान रखना है अगर उसे किसी भी प्रकार से सजा मिली हुई है या किसी कानून का उसने violation किया था तो वो permit नहीं है बच्चे को Terminate करने के लिए गरपात कराने के लिए और अगर वो ऐसा करता है तो IPC के provision के हिसाब से उसे जेल भी जाना पड़ सकता है 312 IPC मैंने आपको बताया था 312 IPC जहां पर 3 साल के कानूनी प्रावधान का जिक्र है और अगर महिला के या बच्चे की जान पर बात आ जाए तो उस condition पर 7 साल तक की सजा का परावधान है तो पहला मैंने बता दिया आपको जो medical practitioner होका उसके खिलाफ में कोई case offense नहीं चल रहे हो और उसे किसी गुनाह की सजा ना मिली हो ये बात ध्यान में रखनी है अब इसके अलावा दूसरी बात कि जो duration है वो बहुत important है याने जो 12 हपते से कम के बच्चे होंगे 12 weeks की जो भून बोलते हैं जैसे तो वो 12 महिने का ही होना चाहिए अगर 12 महिने से जादा का है तो फिर 2 qualified medical practitioner का requirement होता है जरूरत होती है 12 से 20 महिने तक 1971 के कानून के हिसाब से लेकिन अगर 12 हपते का है तो जो एक medical practitioner है उसे terminate कर सकेगा अब कब कर सकेगा उसके भी conditions है पहला तो मैंने आपको time limitations बता दी मतलब 12 weeks से लेकर के 20 weeks 20 हपते तक के जो बच्चे हैं उन्ही को terminate किया जा सकेगा medical practitioner के वो भी good faith में अगर उसे लगता है कि इससे महिला की जान में कोई खत्रा आ सकता है या उसके mental abnormality आ सकती है mental health में कुछ या physical health में कुछ परेशानी होगी उसकी जंदगी में कुछ danger हो सकता है तभी उसे terminate किया जा सकेगा दूसरी बात ये है कि जहाँ पर 18 साल से कम की कोई लड़की है कोई महिला है कोई बच्ची है उसके साथ रेप हो जाता है या कुछ ऐसे अपराध हो जाते हैं उस condition पर भी Medical Pregnancy Act 1971 के कानून के हिसाब से बच्चे को abort किया जा सकेगा गरपात कराया जा सकेगा और उसके जो prescribed laws हैं उस कानून के हिसाब से ये ध्यान रखना है कि ये जो termination होगा अगर 18 साल से उपर कोई lunatic है या कोई पागल है या उसको मानसेक रूप से या कुछ handicap है तो उस condition पर भी बच्चे को terminate किया जा सकेगा तो पहला 18 साल से कम है तो उसके साथ कोई रेप जैसी घटना होनी चाहिए या कुछ ऐसा अपराद होना चाहिए जो की कानूनी रूप से prohibited है और ऐसे घटना होने के बाद जो MTP Act 1971 का कानून है Medical Practitioner Act जो मैंने आपको बताया था Indian Medical Council Act 1956 और जो provision होते है Medical Termination of Pregnancy 1971 के कानूनी प्रावधान के जाब से अगर कोई 18 साल की उपर है वो पागल है, वो विक्षित है उसका दिमाग ठीक नहीं है या हैंडिकेप्ट है तो उस कंडिशन पर भी Terminate किया जा सकेगा दूसरा बच्चे के टेस्टिंग होते हैं जब एक महीने का, दो महीने का, तीन महीने का जब बच्चा होता है तो उसके टेस्टिंग होते हैं और जैसे आप सोनोग्राफी टेस्ट में पता करवाएं या किसी और टेस्ट में और ऐसा समझ में आता है कि बच्चे को कुछ सीरियस प्रॉब्लम है चाहे वो फिजिकली हो या मेंटली हो मतलब उसके दिमाग की जो संरचना है वो पूरी तरह से नहीं हो रही या एक हाथ कम है या पैर नहीं है या आख नहीं है तो इस प्रकार की जो अबनॉर्मिलिटी होती है उस कंडीशन पर भी जो मेडिकल टर्मिनेशन और प्रेगनेंसी एक्ट है 1971 का कानून वो पर्मिशन देता है कि ऐसे कंडीशन पर भी बच्चे को अबॉट किया जा सके टर्मिनेट किया जा सके बट कंडीशन सेक्शन 2 की वापस से आ जाएगी कि उनली बायदा रजिस्टर्ड मेडिकल प्रेक्टिशनर अदर्वाइस जहां पर भी 20 हपते से जादा का समय हो जाता है बहाँ पर आपको कोट की पर्मिशन इस्पेशली लेनी होती है अभी अमेंडमेंट चल रहा है अमेंडमेंट ऑल्रेडी पार्लियमेंट में दे दिया गया है इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे कि क्या है आखिर ये कानून क्या नया कानून आने वाला है 1971 का तो जो कानून था वो पुराना हो गया अभी 30-35 साल का जादा समय हो गया अब जो नया 2020 का अमेंडमेंट है जो मोदी सरकार लेकर के आ रही है उसके जो महत्रपून की फीचर से और क्या-क्या बदलाव Medical Termination of Pregnancy Act 1971 के Amendment to 2020 में किया जाएगा अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे जानकारी इस पर्टिकलर वीडियो में आपको कैसी लगी पसंद आई हो तो जरूर मुझे पताईएगा comment box मैं जरूर mention कीज़ेगा इसके साथ हर दिन मैं कोशिश करता हूँ कि लगबग 20 जो comment है या 200 comment तक मैं reply करने की कोशिश करता हूँ और आप मुझे प्रशन पूछ सकते comment box पे किसी person problem के लिए बात करना चाहे